देखिए, आज का ये बड़ा इंपॉर्टेंट सेशन है फेलियर्स, और काफ़ी मैसेज मेरे पास आए हैं कि सर कुछ ऐसा वीडियो बनाइए कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं, कोई बेचारा पॉइंट तीन मार्क्स से रह गया है, आप लोगों में ही है कोई पॉइंट पाँच मार्क्स से रह गया है। इनकी देखो बेचारों ने बड़ी मेहनत की है, कितने मार्क्स से रह गए हैं आप? एक पॉइंट पचहत्तर से रह गए हैं। एक आप कितने से रह गए? आप दो मार्क्स से रह गए हैं। बेचारों का इनका तो जो कहते हैं ना कि गम नहीं उनका जो तूफान के मारे डूब गए, अफसोस है जिनकी किस्मत पर जो आके किनारे डूब गए। तो ये वो लोग हैं जो किनारे पे आके डूबे हैं। इसका बेचारे का मैंने देखा कि इंग्लिश का भी कट ऑफ क्लियर है, रागा का भी कट ऑफ क्लियर है, लेकिन एग्रीगेट मार्क्स में एक या डेढ़ मार्क्स कम रह गया, राइट। किसी का फिजिक्स में मान लिया पॉइंट टू फाइव मार्क्स कम रह गया। और बच्चों इसका कारण कट ऑफ कम जाने का भी कारण इस बार क्या है एयरफोर्स का? कट ऑफ कम जाने का कारण है नेगेटिव मार्किंग। और ये जो आप डेढ़ डेढ़ एक एक आधा आधा पौन पौन नंबर से रह गए उसका कारण भी है नेगेटिव मार्किंग। तो आपने थोड़ा सा ढंग से प्रैक्टिस सेशंस नहीं किए, आपने पॉजिटिव मार्किंग को दिमाग में लेके चले हैं, लेकिन नेगेटिव फोर्सेस आपको विड्रॉ कर रहे हैं आपकी सफलता से, इनको आपने कंसीडर नहीं किया है, राइट। तो ये एक बिगेस्ट फेलियर का कारण है। आप अगर प्रैक्टिस करते, ऑनलाइन टेस्ट की प्रैक्टिस करें जिसमें कि आपको बता देता है कि इतने आपके पॉजिटिव मार्क्स हैं और इतने आपके नेगेटिव मार्क्स हैं। हमें लगता है कि हमने 50 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए और उसमें से हमारे 35 मार्क्स आए, क्योंकि हम नेगेटिव कभी काउंट ही नहीं करते। हमारे साथ 40 मार्क्स आए, लेकिन 10 मार्क्स नेगेटिव भी तो चले गए। और जब आप कुछ नहीं कर सकते तो कम से कम इतना तो कर सकते हैं कि क्वेश्चन गलत मत करो अगर नेगेटिव मार्किंग है तो। मान लिया आपने हजारों पेपर दिए, सैकड़ों अभ्यास प्रश्न आपने प्रश्नावली सॉल्व की, model test papers, online test series solve की, लेकिन आपने पाया कि आपके मार्क्स पूरी आप कोशिश कर रहे हैं लेकिन 50 में से 45 से ऊपर नहीं बढ़ रहे। अब इनको बढ़ाने का उपाय क्या है? अगर नेगेटिव मार्किंग है तो भले ही चलो आपकी योग्यता से 45 से ऊपर नहीं बढ़ रहे, तो आप क्या करें, आप नेगेटिव फोर्सेस को कंट्रोल कर लें। जो क्वेश्चन आपके गलत हो रहे हैं उनको गलत न करें, तो शायद 45 से बढ़ जाएँगे आपके मार्क्स। तो अगर मार्क्स नहीं बढ़ रहे तो ये जो नेगेटिव फैक्टर है ये भी काफी काम देता है। तो बच्चों इस बार कट ऑफ जो कम गया है उसका कारण भी नेगेटिव मार्किंग है, राइट। दूसरा, जैसा कि मैंने कहा कि गम नहीं उनका मझधार में जो तूफान के मारे डूब गए, अफसोस है उनकी किस्मत पर जो आके किनारे डूब गए। तो बड़ा लगता है ना, अरे ये तो बस अभी सिद्धि हाथ में आई थी निकल गई, राइट, इतना सा चूक गए। तो जो आप थोड़ा सा लक्ष्य से जितना चूक गए हैं आप, उतना ही आपको सबसे ज्यादा अफसोस होता है। तो मेरी हार्दिक संवेदना आप सबके साथ है, राइट। लेकिन ध्यान रखना बच्चों, फेल होना कोई बुरी बात नहीं है, मिस्टेक करना कोई बुरी बात नहीं है। हाँ, repetition of the mistakes is bad. गलतियों की पुनरावृत्ति करना गलत है। आप डेली गलती करें, क्योंकि अगर गलती नहीं करेंगे तो आपके अंदर एक आत्मा का विकास नहीं होगा। गलती नहीं करेंगे आप, अगर लकीर के फकीर हो जाएँगे तो आप जड़ हो जाएँगे, आपके अंदर प्रगति की जितनी भी संभावना है वो ठप हो जाएँगी। प्रगति की संभावना ही गलती होने से होती है। आप जितनी गलती करेंगे उतनी ही सफलता की चांसेस आपके बढ़ते हुए चले जाएँगे। आइंस्टीन ने, एल्बर्ट आइंस्टीन के बारे में आपने सुना होगा, एल्बर्ट आइंस्टीन अपनी टीम के साथ तीन साल में 700 प्रयोग किए और 700 प्रयोग फेल हुए। आइंस्टीन के साथ वाले जो लोग थे वो कहने लगे कि महाराज हमारे इतने सारे प्रयोग फेल हो गए, लेकिन जब वो आइंस्टीन को देखते वो उसी ऊर्जा में, उसी तरंग में 700 प्रयोग फेल होने के बाद, 700 दरवाजे बंद होने के बाद भी वो रास्ते की तलाश करते रहे। और जब आइंस्टीन के साथ वाले, आइंस्टीन की टीम जब आइंस्टीन को देखती तो वो उसी मौज में, उसी तरंग में डेली नहा धो के सुबह फिर से नई गलतियाँ करने के लिए तैयार। तो उनकी छाती और बैठ जाती कि ये कैसा आदमी है, अरे जीवन में और भी कुछ है, 700 गलतियाँ हो गई तो अब इसका पीछा छोड़ें बिजली का, अब इसका रहने दें, भाड़ में जाए। लेकिन जब आइंस्टीन से उन्होंने कहा कि महाराज आप तो डेली उसी तरंग में लगते हो, आपके अंदर तो वही ऊर्जा है, उतना ही उत्साह से आप फिर से गलती करना चाहते हो, 700 बार जो प्रयोग असफल हो गया अब उसकी सफल होने की क्या संभावना हो सकती है। लेकिन आइंस्टीन ने कहा कि मान लिया हजार वे प्रयोग पर, हजार प्रयोग पर आपको सफलता मिलती है, तो हमको खुश होना चाहिए कि कम से कम 700 तो दरवाजे बंद हैं, अब 300 ही तो बचे हैं खोलने के लिए, 300 ही तो गलती बची है, तो गलती करने से डरना नहीं। और ध्यान रखना, ये हमारा जो इतिहास है वो केवल सफलताओं को याद रखता है, विफलताओं को याद नहीं रखता। बिना आतप अंधड़ झेले, बिना असफल हुए आपके सफलता के सारे प्रयास जो हैं वो बेकार हैं। ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं जो असफल बिना, असफल हुए बिना सफल हुआ हो। आपने आइंस्टीन का चलो ये तो नाम सुन लिया, सफल हो गए, तो देखिए उसने आज की साइंस की जो बिजली है ये सबसे बड़ी खोज है, उसने ये खोज दी। आपने सफलता को तो चुन लिया, सफलता को ध्यान में रखा, लेकिन उन असफलताओं को आप भूल गए जो हजार गलतियाँ उसने की थी। हजार बार असफलताओं को इतिहास भूल जाता है, केवल सफलताओं को ध्यान रखता है। महावीर कितनी बार फेल हुए? आपने देखा कि महावीर बुद्ध इतने ज्ञानी एक साथ हो गए, लेकिन कभी आपने देखा कि बुद्ध पांच साल तक असफल रहे? पांच साल तक उनको असफलताओं का सामना करना पड़ा। महावीर बारह साल तक असफल रहे, उन्हें बारह साल असफलताओं का सामना करना पड़ा और जब जाके वो एक पल सफल हुए। तो ये इतिहास की बड़ी बचकानी बात है कि हम सफलताओं को तो याद रखते हैं, लेकिन असफलताओं को याद नहीं रखते। असफल होना बुरा नहीं है, गलती करना बुरा नहीं है, लेकिन हर गलती की पुनरावृत्ति करना बुरा है। मैं एक कहानी के माध्यम से आपकी चर्चा शुरू करूँ। एक किसान अपनी खेती की ओर देख के बोला, आकाश की ओर देखकर बोला, हे भगवान, ये तुझे कुछ पता भी है कि खेती किस प्रकार से की जाती है? ये टिड्डियों के दल, असमय बारिश, असमय तूफान, ये कभी भी तू तूफान भेज देता है, कभी बारिश भेज देता है, कभी रोग लग जाता है गेहूँ में, कुछ अकल है तुझे कि किस प्रकार से खेती की जाती है? अरे मेरे अनुसार खेती कर, तब मैं बताता हूँ कि देखो खेती में कितनी पैदावार होती है। तो भगवान भी पहले बात सुन लेता था, तो भगवान ने कहा ठीक है इस बार भाई तू कर, क्योंकि भगवान पहले इतना दूर नहीं था जितना कि अब है। तो भगवान ने उस पर सौंप दिया, तुझे जो कुछ चाहिए वो मैं दूँगा। तो किसान चूँकि हजारों उसको सालों का अनुभव था खेती करने का, कृषक था, उसने कहा अब मुझे बारिश चाहिए, तो टाइम पर बारिश मिलने लगी, टाइम पर प्रकाश मिलने लगा, टाइम पर सारी चीजें, जब पानी की जरूरत होती तो पानी मिल जाती, जब ओस की जरूरत होती तो ओस मिल जाती, जब गर्मी की जरूरत होती तो भगवान गर्मी कर देता। और किसान भी बड़ा खुश हुआ क्योंकि उसकी फसल बहुत ज्यादा लहलहा रही थी, इतने बड़े बड़े बाल आए थे तो उसका तो खुशी का ठिकाना ना रहा। तो उसने कहा अब मैं भगवान को बताता हूँ खेती कैसे की जाती है। तो उसने कहा अब काटने का जब गेहूँ का नंबर आया तो वो पूरे उत्साह में पूरे गाँव को इकट्ठा करके आया, देखो साहब हम दिखाते हैं खेती कैसे होती है, हमने सिद्ध किया है भगवान को, पूरे गाँव को लेने लेके पहुँचा। लेकिन उसकी तो छाती बैठ गई उसको देख के कि गेहूँ के बाल तो बहुत बड़े बड़े हैं लेकिन उनमें गेहूँ का दाना ही नहीं है। और ऊपर से खिलखिलाहट आई, भगवान हंसे, भगवान ने कहा अरे बुद्धू, तूने इनको सब कुछ दिया, जब पानी चाहिए पानी दिया, जब प्रकाश चाहिए प्रकाश दिया, जब ओस चाहिए ओस दिया, टिड्डियों के दल भी नहीं है लेकिन फिर भी इनमें गेहूँ का दाना नहीं है, क्योंकि बिना संकट के, बिना जूझे, बिना आंधी के, बिना तूफानों के, इन सबसे बिना टकराए किसी चीज में आत्मा का विकास संभव नहीं है, बीज की उत्पत्ति संभव नहीं है। आप जितनी असफलताएँ झेलते हैं, जितने तूफानों से गुजरते हैं, जितने संकटों को झेलते हैं, उतनी ही आत्मा और अधिक प्रबल आपके अंदर होती है। तो ना तो उसके बालों ने आंधी देखी, ना उसके बालों ने बरसात देखी भारी, ना ही भीषण गर्मी महसूस उसने बालों को होने दी, तो बाल पोछ रह गए, बाल कमजोर रह गए, वो बीज उत्पन्न न कर सके।
तो बच्चों ध्यान रखना, ये केवल कहानी मात्र नहीं है। ये जितनी असफलताएँ, जितने संकटों के थ्रू आप अपने लक्ष्य तक पहुँचते हैं, उतने ही आप आत्मावान होते हैं, उतना ही आपको अनुभव मिलता है। आतप अंधड़ में जिए बिना, विष कलेश का पिए बिना, वह वीर नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। आप तब तक उन विघ्नों को नहीं हिला सकते, तब तक सफलता प्राप्त नहीं कर सकते जब तक कि आप संकटों से न गुजरे। तो ध्यान रखना, ये असफलता और सफलता, ये थोड़ी सी कानों की गुदगुदी है, सफलता और कुछ नहीं है। आप सफल हो गए तो इसका मतलब क्या है कि आपके विकास की प्रक्रिया अवरुद्ध हो गई, अब बैठ गए। जिस बंदे का एयरफोर्स में हो गया वो बिल्कुल बैठ गया, बस। अब क्या कर रहे हैं साहब, कॉल लेटर का वेट कर रहे हैं, यानी कि आगे की प्रगति के सारे मार्ग उसके ठप हो गए, क्योंकि जिसने जान लिया कि मैं पहुँच चुका हूँ तो आगे पहुँचने के रास्ते बंद हैं उसके लिए। लेकिन जो व्यक्ति सतत चलता रहता है, वो कहता है कि चलो अभी तो मेरा एयरफोर्स में हुआ है, एयरमैन ही तो बनाऊं अभी मैं, अब मुझे ऑफिसर बनना है, अब मैं ऑफिसर के लिए ट्राई करता रहूँगा। तो न्यूज़पेपर पढ़ने की प्रक्रिया उसने स्टार्ट कर दी, इंग्लिश के और अच्छे सेंटेंसेस को मगअप करने की प्रक्रिया उसने स्टार्ट कर दी, ये सारी प्रक्रियाएँ उसने स्टार्ट कर दी। तो बच्चों फेल होना आपको केवल दिखता है कि भाई सफल है, लेकिन सफलता के पीछे असफलता नहीं दिखती। किसी भी व्यक्ति के सफल होने के पीछे बहुत सारी असफलताएँ छुपी हुई रहती हैं, इनसे डरने की जरूरत नहीं है। These are the part of life. गिरते हैं घुड़सवारी मैदान जंग में, वो तिल्फ क्या गिरेंगे जो घुटनों के बल चले। अगर आप गिरने नहीं देंगे, अगर आप कहेंगे बच्चे के लिए, और आज मां बाप ऐसा ही कर रहे हैं, बच्चे को संकटों से जूझने नहीं दे रहे। माता पिता खुद हाड़ तोड़ मेहनत करने के लिए तैयार हैं, लेकिन बच्चे को फूली फूली रोटियाँ दे रहे हैं। बच्चे को कह रहे हैं बस तू पढ़ता रह, तेरे लिए मैं एसी का इंतजाम कर देता हूँ, तेरे लिए मैं बाइक दिलवा देता हूँ, सारी सुविधा संपन्न आपको कर रखा है। और वो हाड़ तोड़ मेहनत कर रहे हैं तुम्हारे पापा आपकी प्रगति के लिए। लेकिन ध्यान रखना, ये आपके ही पर कतरे जा रहे हैं, आपके पिताजी आपके ही परों को कतरने का काम कर रहे हैं। अरे संकटों से जूझो, लड़ाइयाँ लड़ो। अगर धूप मिलती है, धूप में अगर आपको पढ़ना है तो धूप में पढ़ो, धूप में बाहर जाओ। बाइक नहीं मिलती तो आप पब्लिक कन्वीनियंस का यूज करो। जितने सुविधा भोगी होंगे आप, आप ध्यान रखना डिफेंस की लाइफ स्टाइल से उतना ही दूर चले जाएँगे, क्योंकि डिफेंस की लाइफ स्टाइल बिल्कुल डिफरेंट है। डिफेंस की लाइफ स्टाइल में कोई इतनी सुविधा भोगी लाइफ स्टाइल नहीं है। वहाँ पर आपको धूप में भी रह सक, रहना पड़ सकता है, ताप में भी रहना पड़ सकता है, ठंड में भी रहना पड़ सकता है, आंधियों में भी रहना पड़ सकता है, रेगिस्तान में भी रहना पड़ सकता है। इस तरह की आपकी लाइफ स्टाइल होंगी। तो अगर आप इसको एडेप्ट करने के लिए तैयार हैं तभी डिफेंस की ओर अपने कदम उन्मुख करें।
तो असफलता ध्यान रखना, असफलता केवल यही दर्शाती है कि सफलता का प्रयास पूरे प्रयत्न से न किया गया। और आप अगर अपनी गलतियों का ठीकरा दूसरों के सर मढ़ते रहेंगे, अपनी गलतियों से नहीं सीखेंगे, तो आपकी सफलता की सारी संभावना ही बंद हो जाएगी। आप कहेंगे अरे सर हमें तो सर हमारा सिलेबस ही पूरा नहीं हुआ, या फिर हमारे गाँव में लाइट नहीं आती है, या हमारे घर में पढ़ाई नहीं हो पाती है, या हमारे कोचिंग वाले अच्छे नहीं हैं, हमें सर ने बढ़िया से नहीं पढ़ाया। ये सब केवल बहाने हैं। इन बहानों के थ्रू आप और असफलता दो तीन तीन बार चुन लेंगे आप अपने लिए। आप असफलता एक चुनौती है, आप उसको चुनौती के रूप में स्वीकार करो और कैसे प्रयास किए जा सकते हैं आगे बढ़ने के। क्या कमी रह गई कि मैं भैया डेढ़ दो मार्क्स से ही पीछे रह गया, क्या कमी रह गई कि मैं केवल पॉइंट टू फाइव मार्क्स से ही अपने लक्ष्य से पिछड़ गया। इतना दूर जा, इतना पास जाके और आप फेल हो जाएँ, पर्वत की सबसे ऊँची वाली श्रृंखला पर केवल दो मीटर दूर जाके, आधा मीटर दूर जाके आप झंडा गाड़ने से रह जाएँ और गिर जाएँ, तो मैं समझता हूँ कि आप पर क्या बीतेगी। लेकिन it is the part of process. आपको जब मिलना है ये प्रकृति ने नियत कर रखा है, तय कर रखा है, तो इसमें घबराने की कोई जरूरत नहीं है। Accept failure as the part of the process. और एक चीज ध्यान रखें, सफलता एक साथ नहीं मिलती, इसके लिए बहुत सी असफलताएँ भी होती हैं। तो एक असफलता मिली तो इससे निराश ना हो जाएँ, अगले बार के लिए कमर कस लें। अगले बार के लिए आप देखें कि इंग्लिश को मैं कैसे सुधारूं अगर इंग्लिश में रहा हूं। अगले बार के देखी के लिए सिद्ध करें कि फिजिक्स में मैं कैसे पॉइंट टू फाइव मार्क्स आगे बढ़ जाऊँ। अगली बार के लिए ये देखें कि, कि मैं मैथ्स में कैसे और अच्छा स्कोर कर पाऊँ, नेगेटिव मार्किंग को कंट्रोल कैसे कर पाऊँ। रिजल्ट भी एयरफोर्स ने आपको दिया हुआ है। आप अपनी गलतियाँ उसके इंटरप्रिटेशन के माध्यम से, उसके विश्लेषण के माध्यम से निकाल सकते हैं कि कौन-कौन सी आपकी गलतियाँ रही हैं। उन पर पुनर्विचार करें, उनको सुधारने का प्रयास करें और फिर से एक अलग युद्ध की अपने की तैयारी के लिए शुरुआत करें, राइट। तो ये फ्रूटफुल होगा। ये फेलियर होके भी आप फेल नहीं होंगे अगर आपने अपनी असफलताओं से सीखा है तो। और जिसने अपनी असफलताओं से नहीं सीखा वो फेल क्या पास होके भी फेल है। Is it clear? तो इसमें कुछ ज्यादा इतराने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि कट ऑफ बहुत कम था, पेपर भी काफी सिंपल था, लेकिन कहीं ना कहीं कोई ना कोई चूक रही है कि भाई एक एक दो दो नंबर से आप लोग रह गए, राइट। तो फिर से तैयारी करें, फिर से दोबारा से सारा कुछ स्टार्ट करें। इवन एयरफोर्स ने भी बता दिया कि भाई इस सब्जेक्ट में इतनी इतनी आपकी कमी है, उसको सुधारने का आप प्रयास करें और तभी आपको सफलता मिल सकती है। एक दिनकर की कविता है, क्या डुबो देंगे तुझे ये स्वप्न के बंधन सजीले।
ये स्वप्न के बंधन है, क्या है तो ये डुबो देंगे तुझे। पथ की बाधा बनेंगे तितलियों के स्वर ओस गीले, लेकिन तू ना अपनी छाह को अपने लिए कारा बनाना, जाग तुझको दूर जाना। अपनी छाव को अपनी सुविधाओं के लिए अपने लिए ही संकट ना बना ले, अपने लिए ही मुसीबत ना बना ले। जागिए, आपको दूर जाना है। और मानव के अंदर ऐसी कोई भी सारी कृतियाँ छुपी हुई हैं, आप जो चाहें पा सकते हैं इस प्रकृति में। इस प्रकृति में ऐसा कुछ नहीं जो कि आपके लिए असंभव हो। जब मानव टाल ठोकता है तो पर्वत के भी पांव उखड़ जाते हैं, और जब मानव जोर लगाता है तो पत्थर में से भी पानी निकलने लगता है। ऐसी ऐसी अद्भुत कृति, अद्भुत चीजें मानव के अंदर, ये गुण चुन चुन के भगवान ने प्रदत्त किए हुए हैं। ऐसा नहीं कि इन लोग इनके 48 मार्क्स आए या फिर इनके 38.7 मार्क्स आए तो ये काफी इंटेलिजेंट हो गए। ये भी आपके साथ पढ़ा हुआ ही बच्चा है, और भी जितने भी 3 4 5 बच्चे हैं वो भी आपके साथ ही पढ़े हुए हैं। इनका कट ऑफ क्लियर हो गया तो आपका क्यों नहीं हुआ भाई? कहीं ना कहीं ना कोई ना कोई कसर रह गई है, और वो कसर इंडिविजुअल है। ध्यान रखना, उस सफलता तक पहुंचने के लिए छोटी छोटी पगडंडियां हैं, कोई राष्ट्रीय राजमार्ग नहीं है। आप अपनी पगडंडी खुद चुनो। हो सकता है कि उसमें कंकटा पूर्ण मार्ग हो, कांटों से भरी हुई राह हो, लेकिन आपको वो राह अपने आप चुननी है। और ध्यान रखना, इन मुसीबतों को झेले बिना, इन असफलताओं को झेले बिना, कांटों पर बिना चले आप सफलता की उम्मीद भी नहीं कर सकते। तो सफल होने के लिए ये सारी चीजें जरूरी हैं। Failure is the part of our life. ऐसा कोई व्यक्ति नहीं जो आप वैज्ञानिकों की जीवनी उठा के देखिए, हजारों एक्सपेरिमेंट करते हैं जब जाके एक एक्सपेरिमेंट सफल होता है, लेकिन दुनिया केवल सफलता को ध्यान रखती है, विफलताओं को भूल जाती है। तो learning from failures, that is the point कि अगर आप अपनी गलतियों से नहीं सीखेंगे तो फिर सब बेकार है, फिर तो आप जड़ हैं, फिर आप मूर्ख हैं, और फिर आपके प्रगति की कोई संभावना नहीं है, फिर कोई आपके सफलता का मापदंड नहीं है। तो इसीलिए लर्न फ्रॉम योर मिस्टेक्स, जितना आप अपनी गलतियों से सीखेंगे। डेली गलती करें लेकिन नई गलती करें, गलतियों की पुनरावृत्ति ना करें, राइट। तो फिर से अभी फॉर्म निकलने वाले हैं दिसंबर में, एयरफोर्स फिर से दूर नहीं है, उम्र भी आपके साथ है, फिर से कमर कस लीजिए। डबल ए का भी है, एसएसआर का भी है, NDA का भी आएगा। एग्जाम बहुत सारे हैं, लेकिन आपकी मेहनत किस लायक है ये डिपेंड करता है, right. Best of luck for the next test.